प्यारे बच्चों, आज के क्लास में आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। बच्चों, आज हम लोग फिर वही पढ़ेंगे 2018 पाश्चात्य युद्ध कला, आप लोगों का second paper BA part one second paper, उसमें भी 2018 के पेपर का शेष भाग हम लोग हल आज करेंगे। ठीक है, चलिए हम लोग बगैर देरी किए हुए वहाँ पहुँच। हाँ तो बच्चों, हम लोग जो है फर्स्ट भाग में चालीस प्रश्न तक हल कर चुके थे। आज से हम लोग प्रारंभ करेंगे प्रश्न संख्या इकतालीस। ठीक है बच्चों, इकतालीस भी हम लोग उसमें हल कर चुके थे, लेकिन स्थिति थी कि मैं थोड़ा इस प्रश्न में कंफ्यूज था। चलिए आज कंफ्यूजन हम लोग दूर कर लेते हैं। इकतालीस नंबर प्रश्न है, सत्रहवीं शताब्दी का महान सैनिक अग्रदूत गुस्तावस एडोल्फस था। इतिहास में वह आधुनिक सेना के निर्माता के रूप में प्रसिद्ध रहेगा। यह कथन किसका है बच्चों? ये कथन है लिडिल हार्ट का। ठीक है, ये कथन किसका है? लिडिल हार्ट का। उत्तर आपका सी सही होगा। चलिए बयालीस नंबर, उत्तर का फेर किसका उपनाम है? बच्चों, उत्तर का फेर गुस्तावस एडोल्फस को कहा जाता है। ठीक है, उत्तर का फेर गुस्तावस एडोल्फस को कहा जाता है। इसमें ए विकल्प जो है चर्चिल, चर्चिल ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे विश्व युद्ध के समय। मोहम्मद द्वितीय, सुल्तान मोहम्मद द्वितीय प्रथम तोपची कहे जाते थे। नेपोलियन को युद्ध का देवता कहा जाता था। ठीक है, उत्तर का फेर किसका उपनाम है? गुस्तावस एडोल्फस का। विकल्प बी आपका सही है। चलिए तिरालीस नंबर है, निम्नलिखित में से किसको रणक्षेत्रीय तोपखाने के जनक के रूप में जाना जाता है? बच्चों, रणक्षेत्रीय तोपखाना या मैदानी तोपखाने के जनक के रूप में जाना जाता है गुस्तावस एडोल्फस को। विकल्प सी आपका सही होगा। ठीक है, चौवालीस नंबर पे आ जाइए, तिरछा क्रम और अश्व तोपखाना। बच्चों, तिरछा क्रम और अश्व तोपखाना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो बच्चों, तिरछा क्रम होता या तिर्यक आक्रमण होता तो ये कार्य आपके इस पेपर में दो महा, दो जो है सेनाध्यक्ष करते थे। तिर्यक आक्रमण पहला नंबर सिकंदर महान, दूसरा नंबर फ्रेडरिक महान। तो बच्चों आप और अश्व तोपखाना का जनक माना जाता है फ्रेडरिक महान को। तो बच्चों आपको तिरछा क्रम और अश्व तोपखाना दोनों के लिए आपको अब ये जो है विकल्प आपका ए सही होगा। ठीक है, फ्रेडरिक महान। ठीक है बच्चों, चलिए, फ्रेडरिक महान किस देश के शासक थे? फ्रेडरिक महान बच्चों प्रफा के शासक थे। प्रफा का वर्तमान नाम क्या है? जर्मनी। जर्मनी का पूर्व नाम क्या था? प्रफा। प्रफा को आज हम लोग जर्मनी के नाम से जानते हैं। छियालीस नंबर, भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? बच्चों सब लोग जानते हैं भाप के इंजन, भाप की शक्ति इसके आविष्कारक, भाप के इंजन के आविष्कारक थे जेम्स वाट। ठीक है, जेम्स वाट किस देश के थे बच्चों? ये ब्रिटेन के थे। ठीक, अब देखिए इसमें आपका चार विकल्प और दिया गया है। ए विकल्प है कार्टराइट, बी विकल्प हरग्रीव्स, ठीक है, हिरम मैक्जिम। बच्चों कार्टराइट ने क्या बनाया था? याद है हमने आपको पढ़ाया था बच्चों। इसमें कार्टराइट ने पावर लूम का आविष्कार किया था, हरग्रीव्स ने, हरग्रीव्स ने अरे क्या बोलते हैं याद नहीं आ रहा है, हरग्रीव स्पिनिंग जेनी का आविष्कार। ठीक है बच्चों, कार्टराइट ने पावर लूम का आविष्कार, हरग्रीव्स ने स्पिनिंग जेनी का आविष्कार, हिरम मैक्जिम ने मशीन गन को बनाया था और जेम्स वाट ने भाप के इंजन को बनाया था। अतः विकल्प आपका डी सही होगा, भाप का इंजन का आविष्कार जेम्स वाट ने किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस युग में संगीन का आविष्कार हुआ? बच्चों संगीन का आविष्कार जो हुआ वो बारूद युग की देन है। ठीक है, संगीन जो है बारूद युग की ही देन है, क्योंकि बारूद के युग में मस्केट, मस्केट के बाद मस्केट के मस्केट को भाले की तरह प्रयोग करने के लिए संगीन का निर्माण हुआ। ठीक, और उसके बाद जो है सारी प्रॉब्लम ही समाप्त हो गई, जो बगल में भालेधारी सैनिक खड़े होते थे मस्केटधारी के बगल में। ठीक है, चलिए अड़तालीस नंबर, तो आपका ये जो है फोर्टी सेवन नंबर में आपका विकल्प सी जो है सही होगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। भिड़ंत युद्ध की फामरकी और लाइन फामरकी, लाइन तथा कॉलम फामरकी किससे संबंधित है? बच्चों ये भिड़ंत युद्ध की फामरकी, लाइन तथा कॉलम रचना, ये जो है नेपोलियन की, नेपोलियन का समर तंत्र है। ठीक है, नेपोलियन इन दोनों समर तंत्रों का प्रयोग करता था, लाइन तथा कॉलम रचना का, भिड़ंत युद्ध की फामरकी का। लाइन रचना का प्रयोग करता था फायर को तेज करने के लिए, फायर शक्ति को बढ़ाने के लिए, और कॉलम समर तंत्र का प्रयोग करता था भिड़ंत युद्ध या मुठभेड़ की लड़ाई के लिए। तो इसमें बच्चों विकल्प सी आपका सही होगा, ये संबंधित है नेपोलियन से। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सेना पेट के बल चलती है, ये कथन है बच्चों नेपोलियन का। ठीक, विकल्प सी आपका सही होगा। आगे है समग्र सशस्त्र राष्ट्र के सिद्धांत के विकास में किस युग का सर्वाधिक योगदान है? बच्चों समग्र सशस्त्र राष्ट्र के सिद्धांत के विकास में किस युग का सर्वाधिक योगदान है?
बच्चों, समग्र सशस्त्र राष्ट्र राज्य सिद्धांत के विकास में जो सबसे ज़्यादा योगदान है वो है भाप युग का। ठीक है, चलिए, नेपोलियन किस देश का शासक था? नेपोलियन फ्रांस का था। ठीक है, विकल्प ए इसमें सही होगा इक्यावन नंबर में। चलिए बावन नंबर आ गया। आनवार पुस्तक के लेखक, आनवार या ओम क्राइज, इस पुस्तक के लेखक हैं जनरल कार्ल वान क्लाजविट्स। विकल्प बी आपका सही होगा। तिरपन नंबर, युद्ध का देवता किसका उपनाम है? युद्ध का देवता बच्चों नेपोलियन को कहा जाता है। नेपोलियन ने अपने जीवन में सबसे ज़्यादा युद्ध लड़े, लगभग पचास से साठ, चालीस से साठ युद्धों का सफलतापूर्वक जो है इसने संचालन किया था और इसीलिए जो है इसे युद्ध का देवता कहा जाता है। चलिए चौवन नंबर है, गुस्तावस एडोल्फस ने प्रत्येक कंपनी में कितने सैनिकों को रखा? गुस्तावस एडोल्फस की एक कंपनी में 150 सैनिक होते थे। ठीक है, पचपन नंबर, अग्नेय अस्त्रों एवं गोला बारूद का विकास किस युग की देन है? बच्चों, अग्नेय अस्त्र, गोला बारूद, सीधी सी बात है कि अग्नेय अस्त्र आग उगलने वाले अस्त्र जो हैं ये बारूद युग की देन है। ठीक है, बारूद से ही जो है आग उगलने वाले हथियार बनाए गए। और गोला बारूद वैसे भी बगैर बारूद के कहाँ संभव था। ठीक है, तो इसमें पचपन नंबर में विकल्प सी सही होगा। छप्पन नंबर, इंसाफ क्या है? बच्चों इंसाफ क्या है? इंसाफ एक राइफल है। ठीक, चलिए सत्तावन नंबर, विभक्त होकर चलो और संयुक्त होकर लड़ो का सिद्धांत किसका है? बच्चों विभक्त होकर चलो और संयुक्त होकर लड़ो, इसे कह सकते हैं march divided and fight united. बच्चों इसका प्रयोग दो महान सेनाध्यक्ष करते थे। पहला नंबर जिसने शुरुआत किया वो सिकंदर महान है, और सिकंदर महान के बाद जो दूसरे जो है सेनाध्यक्ष हैं वो हैं नेपोलियन। बच्चों चूंकि विकल्प में दोनों हैं इसलिए हम जो है उसका प्रयोग करेंगे जिसने पहले शुरुआत किया। तो इसमें शुरुआत किसका, शुरुआत किसने किया बच्चों? शुरुआत क्या है इसमें? सिकंदर महान ने। ठीक है, इसलिए ये सिद्धांत का प्रतिपादक माना जाएगा सिकंदर महान को, और आपका विकल्प जो है डी सही होगा। ठीक, चलिए अट्ठावन नंबर, वाटरलू का संग्राम कब लड़ा गया? बच्चों आप सब लोग जानते हैं वाटरलू का संग्राम जो है ये नेपोलियन के जीवन का अंतिम युद्ध था। ठीक है, ये 1815 में लड़ा गया था और इसी संग्राम में ब्रिटिश जनरल वेलिंगटन ने नेपोलियन को बंदी बनाया था। ठीक, इन्हें बंद, नेपोलियन को बंदी बनाकर सेंट हेलेना नामक टापू पर छोड़ दिया गया, जहां अठारह सौ इक्कीस में उस, उनकी, उसकी मृत्यु हो गई।
ठीक है बच्चों, तो वाटरलू का संग्राम कब लड़ा गया? 1815 में। बहुत बढ़िया। चलिए उनसठ नंबर, इतिहास का प्रथम तोपची कौन था? बच्चों इतिहास का प्रथम तोपची माना जाता है सुल्तान मोहम्मद द्वितीय को। विकल्प आपका ए सही होगा। ठीक है, सुल्तान मोहम्मद द्वितीय किस देश के थे? टर्की या तुर्की के थे। चलिए साठ नंबर, भाप चालित इंजन का आविष्कार कब किया गया? बच्चों भाप चालित इंजन का आविष्कार किया गया था सत्रह सौ अड़सठ में। किसने बनाया था? जेम्स वाट ने। ठीक है, भाप चालित इंजन का निर्माण कब किया गया? सत्रह सौ अड़सठ में। तो बच्चों इसमें आपका विकल्प ए सही हो जाएगा, सत्रह सौ अड़सठ। चलिए इकसठ नंबर है, भाप युग का समय जाना जाता है। ठीक है, भाप युग का समय बच्चों ये जो है सत्रह सौ अस्सी से अठारह सौ अस्सी तक भाप युग का समय जाना जाता है बच्चों। फिलहाल इस विकल्प में बच्चों कुछ दिया नहीं है, लेकिन आप लोग जान लीजिए भाप युग का समय जाना जाता है सत्रह सौ अस्सी से अठारह सौ अस्सी तक। ठीक है, चलिए, लेकिन यूँ भी माना जा सकता है अगर जैसे विकल्प ना रहे तो आप लोग इस तरह भी कर सकते हैं कि सत्रह सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ तक का काल भी कह सकते हैं, क्योंकि सत्रह सौ अड़सठ में भाप का इंजन बनाया गया था, इसलिए हम इतना कह सकते हैं कि सत्रह सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ को हम मान सकते हैं, जहाँ तक ये हो सकता है। लेकिन जो लिखा हुआ है वो है बच्चों सत्रह सौ अस्सी से अठारह सौ अस्सी तक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेडरिक महान कहाँ का शासक था? बच्चों फ्रेडरिक महान था कहाँ का? जर्मनी, प्रफा। फ्रेडरिक महान बच्चों आपको मालूम है कि प्रफा का था। ठीक, और प्रफा का वर्तमान नाम जर्मनी है। जर्मनी भी है और प्रफा भी है, ये भी देख लीजिए। तो चूंकि उस समय प्रफा के नाम से जाना जाता था, प्रफा का वर्तमान नाम जर्मनी है। ठीक है, ताकि अगर उत्तर में इस तरह आ जाए तो आप लोग प्रफा का ही नाम आप लोग देंगे, क्योंकि धर्म संकट की स्थिति पैदा हो जाती है जब कोई विकल्प दोनों आ जाता है तब। ठीक है, तो फ्रेडरिक महान कहाँ का शासक था? वो प्रफा का था, और प्रफा को बाद में जर्मनी के नाम से जाना जाने लगा। ठीक है बच्चों, इसलिए इसमें आपका जो विकल्प होगा, विकल्प आपका डी सही होगा। ठीक, तीसरा तर तिरसठ नंबर है, बारूद युग कब से कब तक जाना जाता है? ठीक, बच्चों, बारूद युग जाना जाता है तेरह सौ छियालीस से सत्रह सौ अस्सी तक। ठीक है बच्चों, तो इसमें आपका विकल्प सही होगा सी। ठीक, चलिए, गुस्तावस एडोल्फस की आधुनिक सेना की सबसे छोटी इकाई कंपनी में बंदूकधारी सैनिकों की संख्या कितनी थी? बंदूकधारी सैनिक थे बच्चों पचहत्तर। ठीक, गुस्तावस एडोल्फस की एक कंपनी में घुड़सवार सैनिकों की संख्या कितनी होती थी? बच्चों, घुड़सवार सैनिकों की संख्या होती थी फिफ्टी नाइन, पचहत्तर, फिफ्टी नाइन। हाँ बच्चों, यहाँ से छूटा हुआ था, हम आपको फिर से पढ़ा रहे हैं यहाँ से तिर तिरसठ नंबर से। ठीक है, बारूद युग कब से कब तक माना जाता है? बारूद युग माना जाता है बच्चों तेरह सौ छियालीस से सत्रह सौ नवासी तक। ठीक है, चलिए आगे चौसठ नंबर है, गुस्तावस एडोल्फस की आधुनिक सेना की सबसे छोटी इकाई कंपनी में बंदूकधारी सैनिकों की संख्या कितनी होती थी? बच्चों, गुस्तावस एडोल्फस की कंपनी में बंदूकधारी सैनिक होते थे पचहत्तर। विकल्प ए आपका सही होगा। पैंसठ नंबर, गुस्तावस एडोल्फस की एक कंपनी में घुड़सवार सैनिकों की संख्या कितनी होती थी? घुड़सवार सैनिकों की बच्चों संख्या संभवतः फिफ्टी नाइन होती थी। ठीक है, फिफ्टी नाइन आपका उत्तर सही होगा। ठीक, और छाछठ नंबर, प्रथम विश्व युद्ध के कारणों में से एक है। बच्चों, प्रथम विश्व युद्ध के कारणों का ना तो कारण धर्मवाद है, ना क्षेत्रवाद, ना भाषावाद। जो कारणों में से एक है वो है बच्चों उग्र राष्ट्रीयता। ये विकल्प आपका डी सही होगा। अमेरिकी गृह युद्ध लड़ा गया। बच्चों, अमेरिकी गृह युद्ध जो है वो लड़ा गया था अठारह सौ इकसठ से पैंसठ ईस्वी तक। ठीक है, अठारह सौ इकसठ से पैंसठ ईस्वी तक विकल्प ए आपका सही होगा। अड़सठ नंबर, फेफड़े पर प्रभाव डालने वाली गैस कौन सी है? बच्चों, फेफड़े पर प्रभाव डालने वाली गैस है क्लोरीन, जिसका प्रयोग प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी ने भारी मात्रा में किया था, वो भी वाइपर्स की लड़ाई में। ठीक है, वाइपर्स के युद्ध में जर्मनी ने भारी मात्रा में जहरीली गैसों का प्रयोग किया था, उनमें प्रमुख गैस क्लोरीन थी। ठीक, चलिए उनहत्तर नंबर, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान खाइयों से उत्पन्न गतिरोध किसकी सहायता से समाप्त किया गया? तो बच्चों, खाइयों के गतिरोध को समाप्त किया था टैंकों ने।
विकल्प ए आपका सही होगा। सत्तर नंबर, वर्साय की संधि कब हुई? बच्चों, वर्साय की संधि हुई थी 1919 में। वर्साय की संधि जो है ये प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 18 तक चले प्रथम विश्व युद्ध का परिणाम था। ठीक है, इस युद्ध में जर्मनी को युद्ध का दोषी माना गया और उसके ऊपर बहुत सारे प्रतिबंध लगाए गए। ठीक, तो वर्साय की संधि हुई थी बच्चों 1919 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रथम विश्व युद्ध में जहरीली गैसों का प्रयोग किस देश ने किया? बच्चों, प्रथम विश्व युद्ध में जहरीली गैसों का प्रयोग किया था जर्मनी ने। ठीक है, 1915 में वाइपर्स के युद्ध में, प्रथम विश्व युद्ध का ही एक पार्ट है वाइपर्स, इस युद्ध में जर्मनी ने भारी मात्रा में जहरीली गैसों का प्रयोग किया था। चलिए बहत्तर नंबर, टैंकों का आविष्कार किस युग में हुआ? बच्चों, टैंकों का आविष्कार जो हुआ वो हुआ था तेल युग में, क्योंकि टैंक तेल से ही चलते हैं बच्चों, ना तो बारूद से चलते हैं ना कोयले से चलते हैं। ठीक, तिहत्तर नंबर, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? बच्चों, प्रथम प्रथम विश्व युद्ध का कार्यकाल था 1914 से 18। विकल्प सी आपका इसमें सही होगा। चौहत्तर नंबर, प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? बच्चों, तात्कालिक कारण जो थी वो थी 28 जून 1914 में बोस्निया के राजकुमार की हत्या। बच्चों, कहीं सर्बिया के राज क्या बोलते हैं, जो बोस्निया का राजकुमार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड, कहीं ऑस्ट्रिया का राजकुमार लिखा मिलता है, कहीं बोस्निया का राजकुमार लिखा मिलता है। ठीक है, ये मान के चलिए कि किसी के हत्या से ही प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ हुआ है। ठीक है, फिलहाल जो हम लोग पढ़ते हैं वो ऑस्ट्रिया के राजकुमार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की हत्या की गई थी। ठीक, बोस्निया की राजधानी साराजेवो में हत्या की गई थी। ठीक, तो विकल्प आपकी इसमें डी है। पचहत्तर नंबर, टैंक के निर्माण का विचार सबसे पहले किसके दिमाग में आया? बच्चों, टैंक के निर्माण का सबसे पहले दिमाग में आया था विंस्टन चर्चिल के। सी विकल्प आपका सही होगा। विंस्टन चर्चिल कौन थे? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे प्रथम विश्व युद्ध काल में। चलिए छिहत्तर नंबर, प्रथम विश्व युद्ध का समापन कब हुआ? प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से अठारह तक चला बच्चों, तो सब लोग जानते हैं प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ उन्नीस सौ अठारह में। टैंक का प्रयोग निम्नलिखित में से किस संग्राम में किया गया? बच्चों, टैंक का प्रयोग सर्वप्रथम जो किया गया था वो सोमे के संग्राम में किया गया था। ठीक है, टैंक का प्रयोग निम्नलिखित में से किस संग्राम में किया गया? बच्चों थोड़ा सा इसमें प्रश्न में थोड़ी सी गड़बड़ी है, इनको बोलना चाहिए कि टैंक का प्रयोग सर्वप्रथम किस संग्राम में किया गया। ठीक है, तो वो है बच्चों सोमे का संग्राम 1916, जो कि प्रथम विश्व युद्ध का ही एक पार्ट है। चलिए 78 नंबर, युद्ध को त्रिदिशात्मक किसने बनाया? अर्थात युद्ध को तीसरी दिशा किसने प्रदान की? तो तीसरी दिशा बच्चों हवाई जहाज ने प्रदान की। ठीक है, जल और थल पर तो पहले से ही युद्ध हो रहे थे, केवल हवाई जहाज निर्म हवाई जहाज बनाया गया, राइट बंधुओं ने बनाया 1903 में, और उसके बाद उसको उसका विकास करके लड़ाकू जहाज के लड़ाकू विमानों के रूप में परिवर्तित करके सम खुले खुले आसमान को भी युद्ध क्षेत्र में तब्दील कर दिया गया। तो युद्ध को तीसरा त्रिदिशात्मक का मतलब होता है तीसरी दिशा, अर्थात जल, थल और वायु। ठीक है, तो वायुयान जो है उसको तीसरी दिशा प्रदान किए। चलिए उन्यासी नंबर है, अंतर्दहन निम्नलिखित में से किससे संबंध है? बच्चों अंतर्दहन का मतलब होता है कि अंतर्दहन इंजन, अंतर्दहन जिसमें सारा कार्यक्रम अंदर ही हो, बाहर से कुछ दिखाई ना दे, तो बच्चों तेल शक्ति से ही, तेल से चलने वाले इंजन को ही हम अंतर्दहन इंजन के नाम से जानते हैं। विकल्प सी आपका सही होगा। अगला है वाइपर्स की लड़ाई में क्लोरीन गैस का प्रयोग किस देश ने किया? बच्चों सबको मालूम है, क्लोरीन गैस का प्रयोग या जहरीली गैसों का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? जर्मनी ने। वाइपर्स के युद्ध में 1915, प्रथम विश्व युद्ध का ही एक पार्ट ये भी है, तो जर्मनी ने किया। विकल्प ए आपका सही होगा। ठीक, चलिए इक्यासी नंबर है बच्चों, द्वितीय द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ? बच्चों द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस में प्रारंभ हुआ और 1945 तक चला। ठीक है बच्चों, चलिए द्वितीय विश्व युद्ध किस वक्त समाप्त हुआ? किस समय समाप्त हुआ? 1945 ईस्वी में। ठीक है, विकल्प बी आपका इसमें सही होगा। तिरासी नंबर, द्वितीय विश्व युद्ध में ब्लिट्जक्रीग समरतंत्र अपनाने वाला प्रमुख देश था। बच्चों ब्लिट्जक्रीग समरतंत्र अपनाने वाला प्रमुख देश था वो है जर्मनी। विकल्प ए आपका सही होगा। ठीक, चौरासी नंबर, वी वन क्या है? बच्चों वी वन क्या है? उड़न बम। आपको मालूम है, हमने आपको पढ़ाया था पढ़ाते समय ऑनलाइन क्लासेज में कि जर्मनी ने दो प्रकार के बमों का प्रयोग किया, दो प्रकार के रॉकेटों का प्रयोग किया, जिसे उड़न बम के नाम से जाना जाता है, वी वन और we to. We to को कहा जाता है German long range rocket. Germany की दूरी तक मार करने वाला रॉकेट उसे we to के नाम से जाना जाता है। लेकिन वी वन और we to जो है एक प्रकार से उड़ते हुए ये भी बम के ही स्वरूप, बम के ही स्वरूप में थे, जो कि भयानक थे।
तो वी वन क्या है बच्चों? ये है उड़न बम। इसमें डी विकल्प आपका सही होगा। मैजिनाट रेखा का निर्माण, बच्चों मैजिनाट रेखा का निर्माण किसने किया था? तो मैजिनाट रेखा का निर्माण अपनी सुरक्षा के लिए फ्रांस ने किया था। ठीक है, विकल्प सी सही हो जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध में अपनी सुरक्षा के लिए फ्रांस ने किया था। ठीक, आगे देखिए छियासी नंबर, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी द्वारा प्रयोग किए गए लंबी दूरी के रॉकेट का क्या नाम था? बच्चों लंबी दूरी के रॉकेट का नाम था वी टू. ठीक, वी वन वी टू ये साधारण तौर पर उड़न बम के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन जो दूर तक मार करने वाला जो बम था वो है वी टू, जिसे कि जर्मन लॉन्ग रेंज रॉकेट के नाम से जाना जाता था। तो विकल्प आपका इसमें डी सही होगा। सत्तासी नंबर, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान विषैली गैसों का प्रयोग सर्वप्रथम किस राष्ट्र द्वारा किया गया था? बच्चों विषैली गैसों का प्रयोग किस राष्ट्र ने किया था? जर्मनी ने किया था। कई बार उत्तर रिपीट हुआ है ये। ठीक, चलिए अट्ठासी नंबर, वायु युद्ध का सिद्धांत। बच्चों वायु युद्ध का सिद्धांत किस सैन्य विचारक ने प्रतिपादित किया? बच्चों वायु युद्ध सिद्धांत का विचारक जो संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध हैं वो हैं जनरल डूहेट। ठीक है बच्चों, जनरल डूहेट किस देश के हैं? जनरल डूहेट इटली के हैं। इन्होंने वायु शक्ति पर अपना विचार व्यक्त किया। इनकी पुस्तक का नाम है बच्चों कमांड ऑफ एयर। ठीक, कमांड ऑफ एयर। बच्चों वायु शक्ति के तीन विचारक हैं, जिसमें प्रमुख हैं डूहेट, डूहेट मिचेल सेवेरस्की, तीन विचारक हैं। डूहेट इटली के हैं, मिचेल ये हैं अमेरिका के, सेवेरस्की हैं रूस के। ठीक, लेकिन इनमें जो प्रसिद्ध हैं वायु युद्ध में वायु शक्ति विचारक के रूप में वो है जनरल डूहेट। आपका ए विकल्प आपका सही होगा। पुस्तक का नाम है कमांड ऑफ एयर या नभ प्रभुत्व इसे कहते हैं। नवासी नंबर है, द्वितीय विश्व युद्ध के समय जापान ने आधिकारिक तौर पर कब आत्मसमर्पण किया था? ठीक है बच्चों, तो आधिकारिक तौर पर जो आत्मसमर्पण किया था जापान ने वो है 2 सितंबर 1945 को। ठीक है बच्चों, विकल्प बी आपका सही होगा। नब्बे नंबर, द्वितीय विश्व युद्ध में निम्नलिखित में से किस बम का प्रयोग किया गया? बच्चों बम का नाम तो आप लोगों को मालूम ही है, किस बम का प्रयोग किया गया, तो वो है बच्चों जर्मनी के वी वन और वी टू. विकल्प बी आपका सही होगा। A one, A two, C one, C two, D one, D two ऐसा कोई हथियार नहीं था। जो भी हथियार थे, जो भी उड़न बम थे, वो थे वी वन और वी टू. विकल्प बी आपका सही होगा।
आनवार किसने लिखा? देखिए इसको फिर से रिपीट किया गया है बच्चों। आनवार पुस्तक के लेखक हैं क्लाज विट्ज। क्लाज विट्ज किस देश के थे? प्रफा। वर्तमान नाम प्रफा का जर्मनी। ठीक, चलिए, सामुद्रिक शक्ति का सिद्धांत किसने दिया? बच्चों सामुद्रिक शक्ति का इकलौता विचारक आप लोग याद कर लीजिए, वो है एटी महान। ठीक है, संपूर्ण सैन्य विचारकों में सामुद्रिक शक्ति का विचार देने वाले केवल अकेले विचारक हैं एटी महान। किस देश के हैं ये बच्चों? ये हैं अमेरिका के। ठीक, चलिए तिरानवे नंबर, रडार या रेडार शब्द का विस्तार है। रडार शब्द का पूरा नाम क्या है बच्चों? रेडियो डिटेक्शन एंड रेंज। ठीक है, रेडियो डिटेक्शन एंड रेंज, इसमें आपका विकल्प ए सही हो जाएगा। चौरानवे नंबर, परमाणु बम का प्रयोग युद्ध में किन दो शहरों पर किया गया? बच्चों सब लोग जानते हैं परमाणु बम का प्रयोग हिरोशिमा और नागासाकी पे किया गया है। विकल्प बी आपका सही होगा। ये दोनों ही नगर जो है जापानी, जापान के प्रसिद्ध नगर थे। इन्हीं दोनों नगरों पर अमेरिका ने 6 अगस्त और 9 अगस्त को परमाणु बम गिराया था। ठीक, हिरोशिमा पर गिराए जाने वाले परमाणु बम का नाम था लिटिल बॉय और नागासाकी पर गिराए जाने वाले परमाणु बम का नाम था फैट मैन। ठीक है बच्चों, चलिए इसमें विकल्प आपका कौन सा सही होगा? बी। पंचानवे नंबर, युद्ध में परमाणु बम का प्रयोग किस देश ने किया? बच्चों परमाणु बम का प्रयोग किस देश ने किया? दुनिया जानती है, परमाणु बम का प्रयोग अमेरिका ने किया। विकल्प बी आपका सही होगा। किस देश ने किया? अमेरिका ने किया। किस देश पर किया? जापान पर किया। ठीक, छियानवे नंबर, हिरोशिमा शहर पर अमेरिका द्वारा गिराए गए परमाणु बम का नाम क्या था? बच्चों लिटिल बॉय, ध्यान दीजिएगा, लिटिल बॉय। विकल्प बी आपका सही होगा। ना तो little cow, handsome boy, small boy, इधर मत ध्यान दीजिएगा बच्चों, वो है लिटिल बॉय। ठीक है, स्मॉल बॉय पर भी मत ध्यान दीजिएगा, केवल आप नाम याद रखिएगा little boy, little boy fat man, बस। हिरोशिमा पर लिटिल बॉय, नागासाकी पर फैट मैन। चलिए, नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम का क्या नाम था? बच्चों नागासाकी पर गिराया गया परमाणु बम का नाम था फैट मैन। विकल्प ए आपका सही होगा। परमाणु बम के बुरे प्रभाव हैं। बच्चों परमाणु बम के जो बुरे प्रभाव हैं, ना तो खांसी आती है ना बुखार आता है, ये सिर्फ रेडियोधर्मी प्रभाव है जो कि लंबे समय तक चलते रहते हैं। आने वाले पचासों साल तक, सैकड़ों साल तक उसका प्रभाव देखने को मिलता है जहां पर परमाणु बम का प्रयोग किया गया होता है। जैसे नागासाकी और हिरोशिमा जैसे शहरों में उसका दुष्प्रभाव आज भी देखने को मिलता है।
आज भी बच्चे वहाँ पे विकलांग पैदा होते हैं। निन्यानवे नंबर, कंप्यूटर को हिंदी भाषा में क्या कहा जाता है? सब लोग जानते हैं संगणक। विकल्प बी आपका सही होगा। नंबर दस सौ आईसीबीएम क्या है? बच्चों आईसीबीएम क्या है? इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। ठीक है, मिसाइल का मतलब होता है बच्चों प्रक्षेपास्त्र। आईसीबीएम का नाम फुल नाम होगा इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, अंतर महाद्वीपीय प्रक्षेपास्त्र, अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र। ठीक, अंतर महाद्वीपीय प्रक्षेपास्त्र। तो आईसीबीएम क्या है? प्रक्षेपास्त्र। बच्चों ये आपका जो है समाप्त हुआ।